14.3 भारती राजनीती में 1967 के बाद की प्रमुख राजनेति घटनाए 14.3.1 बैंकों का राश्ट्रिय करण और प्रिविपर्स की समाप्ति प्रधान मंत्री श्रीमती इंद्रा गांधी ने बुन्यादी नीतिकत बदलावों की युजने बनाई 15.4. अमीरों के विरुद और गरीबों के पक्ष में वे लोकप्रिय नीतियां लागू करना चाहती थी 15. और साथ में क्रिशी शेत्र में करांति लाना चाहती थी 15. वे भूतपूरूर राजा महराजाओं को स्वतंत्रता के समय से भारत सरकार की ओर से दिये जा रहे अनुदान को समाप्त करना चाहती थी 15. साथ ही वे निजी बैंकों का राष्ट्रे करन करना चाहती थी ताकि उनका उप्योग गरीबों की मदद के लिए और क्रिशी क्रांति के लिए किया जाए सिंचित शेत्रों में किसानों को रिण वा अनुदान देकर उन्नत वीज, खाद और दवाओं के उप्योग से उत्पादन बढ़ाने की योजनत तयार हुई जिसे हरित क्रांति कहा गया 14.3.2 कॉंग्रेस का विभाजन इस दोर में कॉंग्रेस पार्टी में मदभेद बढ़ते गए एक और युवा नेता थे जो गरीबों के पक्षि में तीवर कदम उठाना चाहते थे और उनका वाम पंथी दलों की तरफ जुकाओ था दूसरी और संगटन के पुराने नेता थे जो बीच के रास्ते पर चलना उचित समझते थे इंद्रा गांधी के इन कदमों का आम लोगों ने काफी हद तक समर्थन किया लेकिन कॉंग्रेस के अधिकांश बड़े नेता उससे खुश नहीं थे अपने आपको एक स्वतंत्र नेता के रूप में इस सापित करने के लिए 1979 में होने वाले राष्टपती चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टे के अधिकृत उमिद्वार नीलम संजीव रेड़ी का श्रीमती इंद्रा गांधी ने विरोध किया तथा विपक्षी दलों के उमिद्वार वी वी गिरी का समर्थन किया कॉंग्रेस के फूट वास्तिविक विभाजन में बदल गई इंद्रा गांधी के निर्त्रतुवाली कॉंग्रेस तथा के कामराज के निर्त्रतुवाली कॉंग्रेस 14.3.3 बांगला देश युद्ध 1947 में जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था पूर्वी बंगाल को पाकिस्तान का हिस्सा बनाय गया था क्योंकि वहाँ पर मुसल्मान बहुस अंक्यक थे लेकिन 1970 तक पाकिस्तान के पूर्वी और पश्चिमी भागों के बीच तनाव बढ़ता गया और पूर्वी पाकिस्तान के लोगों को लगने लगा कि उनकी उपेक्छा और सोशन हो रहा है पश्चिमी पाकिस्तान की सैनिक सरकार ने पूर्वी पाकिस्तान के चुने गयनेता को सत्ता ना सौप कर वहां बल पूर्वक शासन सुरू कर दिया इस कारण पाकिस्तान के दो भागों के बीच ग्रियुद्ध आरंभ हो गया जिसके कारण पूर्वी पाकिस्तान से भारी मात्रा में लोग भारत में शरणार्थी के रूप में आये इस तनाओं के चलतें 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध चिड़ा जिसमें भारत पूर्वी पाकिस्तान को आजात कराने में सफल रहा पूर्वी पाकिस्तान एक नया देश बांगला देश बना 14.3.4 आपातकाल भारत के समिधान में यह प्रावधान है यदि सरकार यह महसूस करे कि देश में आंतरिक अशान्ती या विदेशी आक्रमन का खत्रा है तो आपातकाल लागू किया जा सकता है आपातकाल का आशय यह है कि सरकार जरूरत के अनुसार नागरिक स्वतंतरताओं को स्थगित कर सकती है तथा संसत की शक्तियां भी सेमित कर सकती है मीडिया पर भी हर तरह का प्रतिभन लगाया जा सकता है आपातकाल एक तरह की आसाधारानिस्थिती हो सकती है जिसमें कानून और व्यवस्था को बनाय रखने के नाम पर सरकार कोई भी कदम उठा सकती है देश में आंतरिक अशान्ती के आधार पर आपातकाल केवल एक बार 1975 से 1977 तक लगाया गया था इस आपातकाल के पीछे 1971 के बाद की अनेक परिस्थितियां जिम्मेदार थी कुछ समस्याएं दिर्धकालिन बदलाव के कारण थी जैसे सरकार की बढ़ती शक्ती के साथ ध्रष्टचार का बढ़ना कुछ कारण बाहरी थे जैसे 1973 में अरब इसराइल युद्ध के चलते पेट्रोल डीजल की कीमतों में भारी व्रिद्धी हुई जिसके प्रभाव से देश में महगाई तेजी से बढ़ी 1971 के लोकसभा तथा 1972 के विधानसभा चुनाओं में सरकार ने लोकलुभावन वायदे किये थे मगर उन्हें पूरा करने के तरफ कोई विशेस प्रयास होता दिखाई नहीं दे रहा था ऐसे में लोगों में भारिय संतोष फैलने लगा और मजदूरों की हर्ताल और भ्रष्टचार विरोधी जैसे आंदोलन तिवर होने लगे हालात उस समय और गंभीर हो गए जब पूरे देश के रेलवे मजदूर 1974 में एक अभूत पूर्व हरताल किये जिसे सरकार को सरशस्त्र बलो की सहायता से नियंत्रित करना पड़ा दूसरे और बिहार और गुजरात के छात्र अपनी विभिन मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे थे इसे बीच इलहाबाद हाई कोट के एक फैसले में इंद्रा गांधी को उनके संसदी शेत्र राय बरेली से चुने जाने को अवैद घोशित कर दिया गया जिसके बाद विपक्षी दलों ने सरकार को अलोक तांतरिक मान कर हटाने के लिए जैप्रकाश नारायन के नित्रत्तों में व्यापक आंदोलन शुरू किया इन सारी घटनाओं को देखते हुए सरकार ने 25 जून 1975 को आपात काल की घोशना कर दी सरकार का मानना था कि अंदोलन कारी देश को आशांती और अस्थिर्ता की तरफ ले जा रहे हैं ऐसे में देश को बचाने के लिए आपात काल जरूरी हो गया था आपात काल के कटू अनुभवों ने देश के अधिकांश विपक्षी दल को एक जुट किया वाम दलों को छोड़ कर बाकी सभी दलों ने मिलकर जंता दल बनाया जिसने 1977 के चुनाओं में अभूत पूरुजीत के बाद सरकार बनाई लेकिन अंधरूनी मदभेतों के चलते यह सरकार अपना कारेकाल पूरा नहीं कर पाई और अंतता 1980 में फिर से चुनाओं हुए जिन में फिर से कॉंग्रेस को बहुत मिल गया और इंद्रा गांधी प्रधान मंत्री बनी